गभें आज मर्णाय़ है ऐलोग जैसे कि आप सभी लोगों को बताए कि हम अलोग कर रहे हैं शॉर्ट लेक्श्य सीरीज को हम लोग यहां पे खर रहे हैं तो मतलब कि आपको दर्स मिनोट में कुछ एक ऐसा टॉपिक हम लोग यहां पर बताने जारहे हैं जिसे कि आप लोगो सबस्क्राइब आप लोगों को इसका क्या हो बैनेफिट हो यहीं से आप लोगों के उटके एक-डो सबस्केर अब जिससे अपर हम बात करें तो आज हम यह शॉट लेक्ट्रीस में हम लोग देख रहा है जिसने उस्टार बात करें मेल कि आप बने रिषाइं में भी पुछी जाते हैं तो इसको हम लोग यहां पे cover-up कर रहे हैं अब देखें इसमें हम लोग देखें तो देखो WSMT अगर हम बात करें व्यक्टिक तो जो भी रहा डिजाइन करते हैं और तो जो बहुत हमारे तो यह ही हमारे working load के equivalent होता है और वो ही हमारे उसी को ही हम लोग service load बोलते हैं कहने का मतलब जो service load है वो ही working load है और वो ही हमारा क्या है design load है इसमें हम किसी भी factor से multiply नहीं कर रहे हैं अब इसी किता साथ देखो second में अगर हम लोग बात करें design stress कहो या इससे आप लोग permissible stress को जब हम material की strength की बात करते हैं जब हम लोग material की strength की बात करते हैं तो जितनी material की जो भी material हम लोग use करते हैं उसकी strength को हम लोग कम assume करते हैं जबकि material की strength अच्छी होती है ठीक है उससे ज़्यादा होती है लेकिन हम लोग क्या करते हैं काम आज्यूम करते हैं तो तब ही तो हम लोग कर रहे हैं characteristic strength और material जो भी material की characteristic strength होगी divided by factor of safety मतलब कि हम क्या कर रहे हैं overall जो भी हमारे material की strength है उसको हम underestimate कर रहे हैं क्योंकि देखो आपको पता है कि material की एक अच्छी खासी strength होगी हम लोग उसको लेकिन कम मान रहे हैं कम मानने का मतलब कि हम उसे factor of safety से divide कर रहे हैं इसी के साथ ये बहुत important है आप लोग के exam में बहुत पुछा जाता है कि अगर हम W SM के according करें तो factor of safety concrete के लिए क्या होती है और skill के लिए क्या होती है अगर हम concrete के बात करें तो factor of safety आप कित्री होती है और इसी तरीके से अगर हम skill के बात करें तो factor of safety हमारी 1.78 होती है अब देखो यहां से दो हमारे conclusion निकल के आती है first तो यह आता है कि जो भी हमारा working load और service load है वो ही हमारा क्या है design load है यूनिकनेस theorem बन गई इसी के साथ second में हम लोग बात करें तो design stress की बात हो रही है किसके material का जो भी design stress है किसकी बात हो रही है material के design stress की बात हो रही है तो इसमें हम लोग उने कहा कि यह हमारी lower bound theorem है आप देखो यह lower bound और upper bound का concept बहुत अच्छा है लोग जो कुञा हो ने है जब आप किसी की strength को underestimate कर रहे हो तो हम लोग उसे lower bound कहते है और जब हम किसी की strength को बढ़ा रहे हैं तो हम उसे over estimate कर रहे है कहने का मतलब हम उसे upper bound कहते है clear है यहां आता सभी रोगों को तो देखो design stress में हम लोगों ने कहा कि जो भी हमारा ये material का design stress है हम लोगोंने क्या करा जो भी हमारा material का design stress है उसको कम माना क्योंकि तब ही तो हम factor of safety से divide कर रहे हैं इसी के साथ देखो यहां से हम लोगोंने क्या करा कहने का मतलब कि material की strength को underestimate करा वो material हमारा ऐसा था कि वो अच्छी strength ले सकता था लेकिन हमने ही उसकी strength को कम assume कर दिया इसका मतलब कि material की strength को हम underestimate कर रहे हैं मैंने यहां पर हिंदी में भी लिखा है जिसे कि आप लोगों को दिक्कत ना हो कि material की strength को हम लोग underestimate कर रहे हैं इसी current से जो design stress हमारा material का होगा यह हमारा lower bound theorem के अंदर आएगा किसके अंदर आएगा lower bound lower bound का मतलब कि किसी भी चीज़ की strength को आप लोग underestimate कर रहे हैं upper bound का मतलब कि किसी भी की strength को हम लोग बढ़ा रहे हैं इसका मतलब हम over estimate कर रहे हैं अब देखो यह तो बात रही हमारी working stress की सबसे पहले हमारे पास working stress method आई थी RCC में देन उसके बाद हमारे पास आई ultimate load method कौन सी method आई आई आपके पास ultimate load method अब देखो ultimate load method में बताएं तो design load जो आप लोगों का होगा उसको अब हमने बढ़ा दिया है अब हम जितना हमारा working load है उसको हम लोग बढ़ा दे रहे हैं कहने का मतलब हमने load factor से multiply करा दिया working load का तो ये हमारा design load हो गया इसी के improvement में आई अब design load को तो ये assume करा लेकिन क्या हुआ जो design stress है material का उसको हम लोगों ने same इसी की तरह assume करा कि जो भी strength होगी characteristic strength होगी material की divided by factor of safety मतलब कि हमने material की strength को यहाँ पे कम assume कर लिया लेकिन हमने load को क्या कर दिया बड़ा दिया load को हमने कहा कि load हमारा जितना आ रहा है उससे ज़्यादा आ रहा है हमने ऐसा assume करा तो इसी के साथ अगर हम बोले अगर यहाँ से देखें तो क्या conclusion निकलता है आप लोगों का conclusion यहाँ से हमारा ये find out होता है कि जो हमारा यहाँ पर design load है क्योंकि design load को हम लोग ज़्यादा assume कर रहे है, load factor से multiply करके, इसका मतलब कि design load को हम लोग क्या कर रहे हैं, over estimate कर रहे हैं, जतना load हमारा आ रहा था, हम उस से क्या कर रहे हैं, ज़्यादा आप लोग मान रहे हो, इसका मतलब हम इसे over estimate कर रहे हैं, तो overall ये कौन सी theorem में आ गया, upper bound में आ गया, इसके बाद material strength तो same हमारा उसी की तरह जैसे WSM में था, तो material strength में क्या आ गया, ये lower bound आ गया, क्योंकि हमारी जो material की strength है, जितना हमारी material ले सकती है, हम उससे भी का मैं आज़िम कर रहे हैं, factor of safety से divide करके क्या कर रहे हैं, उसको और का मैं आज़िम कर रहे हैं, इसका मतलब ये हमारी आएगी lower bound में और इसी को आप लोगोंने कहा, जब हम इसे underestimate कर रहे हैं, मैं आपको बताई चुकी हूँ, अगर आप underestimate करोगे चीजों को, strength को हमने underestimate करा, इस का मतलब ये lower bound theorem में आपका आएगा, इसी के साथ अगर हम लोग बात करें, factor of safety की, यहां से आप लोगों के दो कोशन बनते हैं, एक ये कोशन बनता है, एक ये कोशन, factor of safety की बात करें, तो 1.5 हमारी concrete के लिए होती है, और factor of safety 1.15 हमारी steel के लिए होती है, जब हम ultimate load method की बात कर state method में हमने क्या का, ये same आपकी ultimate load method की तरह ही होगी, हमने design load को बढ़ाया, इसी तरीके से design stress जो material का होगा, उसको हमने काम आज्यूम करा, बस इसमें एक conditions आप लोगों की बहुत अच्छी है कि यहां पर serviceability criteria आगया, serviceability criteria का मतलब कि limit state of collapse and limit state of serviceability के लिए हम लोगों क्या करने लगे, design करने लगे, यहां हम लोग कहें, cracks के लिए, deflection के लिए, इन सब के लिए भी हम लोग की अपने structure को design करने लग गए, तो limit state method में same ultimate load method का ही concept है, यही सारी चीज़ें आप लोगों की आएंगी, बस यह चीज़ हमारी यहां पर आ जाती है, एक limit state of collapse and limit state of serviceability, clear है यहां त तो देखो हमने WSM पढ़ लिया और इसी तरीके से हमने ultimate load पड़ा और सी तरीके से LSM, तो तीनों method में सबसे bestest method कौन सी कहोगे आप लोग, तो यहां से हम लोग conclude करेंगे, कि जो हमारी LSM है, यह हमारी क्या कहलाएगी, best method कहलाएगी, तो हम लोग यहां पर load को भी assume कर रहे है और साथ ही साथ, जो भी आपका detection criteria है, serviceability के लिखाओ, collapse के लिखाओ, इन criteria को भी हम लोग क्या कर रहे हैं, consider कर रहे हैं, it means LSM हमारी सबसे bestest method कहलाएगी, अब इस चीज़ में आप लोग को confusion नहीं होना चाहिए, अगर हम design stress और permissible stress कह रहे हैं, characteristic strength of material upon factor of safety, तो हमारी जो material की strength already ह हम उसे क्या कर रहे हैं, कम assume कर रहे हैं, अब कैसे कर रहे हैं, देखो, अगर suppose मैंने design stress of material की बात कहें, तो 100 MPA का suppose इतनी strength थी हमारे material की, 100 MPA थी, अब मैंने क्या करा, कि suppose factor of safety मैंने यहाँ पर 1.78 लगा दिया, कह रहे हैं था, factor of safety अगर मैंने 1.78 कर दिया, की strength तो 100 थी, लेकिन मैंने अपने design में क्या कर दी, 56 assume कर दी, इसका मतलब कहीं न कहीं को कम कर दिया, मैंने underestimate कर दिया, तो यहीं से हम लोग कहेंगे, कि जब हम design stress of material की बात करते हैं, तो यह हमारी आती है lower bound में, और यह upper bound और lower bound का concept बहुत अच्छे से समझना, कि lower bound theorem का मतलब या lower bound आप लोग किसी चीच को कह रहे हैं, इसका मतलब है कि उस चीच की या उसकी strength को हम अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, उसकी strength तो है तो जादा 100 हैं की strength material की, लेकिन हम लोग क्या मान दे रहे हैं, तो इसका मतलब कि हम लोग under estimate कर रहे हैं, इसी तलिए, आप लोग तरीके से ultimate load में हम लोग देख रहे हैं कि जो हमारा design load है उसको हम बढ़ा दे रहे हैं load तो हमारा कम आ रहा था लेकिन हम उसे ज्यादा assume कर ले रहे हैं इसका मतलब कि हम over estimate कर रहे हैं तो आप लोग factor of safety दोनों धियान रखेंगे यह एक दो नंबर में आप लोग उसे पूछी जा सकती है और at last अगर हम लोग कहें तो limited state method को हम सबसे bestest method कहते हैं hope तो कि आप लोगों को यह जो हमने short lecture duration की आपके लोगों के lecture series लगवाई है तो यह आप लोग को पसंद आएगी और अगर पसंद आए तो वीडियो को प्रीज लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा ठीक है और अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्रीज सब्स